Welcome to long term shares. और आज संडे है 10 मार्च 2019 और आज का जो हमारा स्टॉक है उसका नाम Vikas propane and granite limited और इसका जो लास्ट फ्राइडे को क्लोजिंग था 8.90 मतलब आठ रुपये नब्बे पैसे पे, और 52 वीक लो था बहत्तर पैसे और हाई बनाया था मतलब आठ रुपये नब्बे पैसे का हाई बनाया था, मतलब डेली जो है हाई बना रहा है। ये देखते हैं चार्ट एक बारी, ये देखिए ऊपर चढ़ता ही जा रहा, चढ़ता ही जा रहा, चढ़ता ही जा रहा, चढ़ता ही जा रहा है। और सेंटीमीटर में कह रहे हैं 93% लोग खरीद लीजिए ना, 7% कह रहे हैं कि बेच दीजिए। ये देखिए यहाँ पे 450 करोड़ की मार्केट कैप है और ये माइक्रो कैप कंपनी है। 0.66 EPS है इसका, जो कि काफ़ी कम है। पी है 13.48 की, बुक वैल्यू 2 की, प्राइस टू बुक है 4.32 की और इंडस्ट्री पी है 60 की, डिलीवर, डिलीवरेबल है 100%, मतलब माल बचा ही नहीं, लोगों ने भर रखा है। ऑफर प्राइस इक्विटी देखिए zero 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 zero, मतलब ख़त्म हो गया, लोग सब भर के रखे हैं ख़रीद के, तो अच्छी बात है लोगों ने ख़रीद रखा है और इसका प्रीमियम बढ़ता ही जा रहा है। आइए बढ़ते हैं इसके रिटर्न की तरफ, क्या इसने रिटर्न दिया। देखिए यहाँ पे 10 सालों में दस सौ इक्यावन परसेंट का ज़बरदस्त रिटर्न है, 5 सालों में 1015 का बहुत ही बेहतरीन है, 3 सालों में बारह सौ उनहत्तर परसेंट का रिटर्न बहुत ही बढ़िया, और एक साल में छः सौ सैंतालीस परसेंट का रिटर्न जो 10 सालों में मिलना चाहिए वो यहाँ पे एक साल में दे दिया है। <laughs> Very good. Year till date एक सौ चवालीस परसेंट गजब, वन मंथ फोर्टी थ्री और वन वीक में eight point zero one percent का बढ़त, कहीं भी नेगेटिव में इसने रिटर्न नहीं दिया है पिछले 10 सालों में, बढ़ता ही जा रहा है, वाह। तो यहाँ पे आइए हम देख लेते हैं, इसका पी देख ही चुके हैं और रिटर्न ऑन इक्विटी है 34.67 की, ज़बरदस्त है। डेट इक्विटी 1.03 के थोड़ा कर्जा ज़्यादा लग रहा है, आगे हम देखेंगे कितना है इन पे। और नेट सेल्स पंद्रह दशमलव थ्री नाइन करोड़ की है, नेट प्रॉफिट इसका ग्यारह दशमलव नाइन थ्री करोड़ का है। दिसंबर के क्वार्टरली रिजल्ट्स में प्रॉफिट दिखाया, ज़बरदस्त। वैल्यूएशन वेरी एक्सपेंसिव पे है, आर ओ ई है इसका 34.67 का, आर ओ सी ई है ग्यारह दशमलव ज़ीरो थ्री परसेंट का। और अर्निंग के हिसाब से इसका प्राइस थोड़ा महंगा दिखा रहा है चार्ट में, वैल्यूएशन वेरी एक्सपेंसिव। अब इसमें हम क्या कह सकते हैं, बहुत ही कम प्रीमियम वाला स्टॉक है अभी। और 52 वीक जो लो था इसका बहत्तर पैसे से सीधे आठ रुपये नब्बे पैसे तक बढ़ा है। तो आइए देखते हैं फाइनेंशियल ट्रेंड, वेरी पॉजिटिव और स्कोर इज 26। अब देखिए यहाँ पे कर्जा इस पे जो है 17 में था मार्च 106 करोड़ का, मार्च 18 में भी 106 करोड़ का, और थोड़ा सा कर्जा इन्होंने इंक्रीज़ हुआ है थोड़ा सा। हाँ, और नेट सेल्स में बढ़ा था 27% की, नेट प्रॉफिट भी बढ़ा था थोड़ी सी, और ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी बढ़त बढ़ाने में कामयाब रहे।
देखिए प्रमोटर्स की होल्डिंग इन्होंने अठारह दशमलव थ्री फाइव परसेंट बढ़ाई है, इंक्रीज़ किए थे, बहुत ही अच्छी बात है। ये देखिए सितंबर अठारह के दिसंबर अठारह के क्वार्टर में इन्होंने अठारह दशमलव थ्री फाइव में ग्रीन में दिख रहा है और इन्होंने क्वांटिटी बढ़ाई है, तो बहुत ही अच्छी बात है। और एक भी शेयर गिरवी नहीं है। म्यूचुअल फंड्स की ज़ीरो है, एफ I S zero है और इंडिविजुअल जो इन्वेस्टर्स हैं sixty point seven eight percent और नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स यहाँ पे थोड़ी सी डिक्रीज़ की हुई है। अब देखिए ये डिविडेंड पेइंग स्टॉक नहीं है अभी तक तो फ़िलहाल, केमिकल की कंपनी है, प्राइवेट हाउस है और 1994 से ये काम कर रही है, अपनी इंडस्ट्री में 36 नंबर पे है। Vikas Granite Limited is engaged in the manufacture of guar gum powder. The company also has a prime seed processing plant for captive consumption to ensure uninterrupted supply of quality guar gum. Split to ensure the consistent quality of end product Adicol food grade high viscos-, viscosity guar gum powder. The company has business presence across the world in the countries like USA, Europe, Brazil, Japan, China, Australia, South Africa etcetera. मतलब इनका फॉरेन में अलग-अलग कंट्रीज़ में इनका माल एक्सपोर्ट होता है, बहुत ही अच्छी बात है। दोस्तों अभी हमने इसके मोटा-मोटी फंडामेंटल देख लिए और एक छोटा स्टॉक है, ऐसे स्टॉक्स मल्टी बैगर बनते हैं। मल्टी बैगर क्या कहेंगे, अभी देखिए ना साल भर में इसका साढ़े छः सौ परसेंट का रिटर्न है। अभी क्या मल्टी बैगर से कम था। अब आगे क्या करना चाहिए, वैल्यूएशन थोड़ा सा एक्सपीरियंस दिखाई दे रहे हैं और अभी तो खैर सब लोगों ने भ-, माल भर ही रखा है, तो देखते हैं। मुझे लगता है कि जब भी मौका लगे तो ज़रूर आप इसमें भी इन्वेस्ट करें, थोड़ा सा थोड़ी सी अमाउंट आप डाल के रखें, हज़ार दो हज़ार क्वांटिटी, जैसी आपकी मर्जी जैसी आपकी इच्छा। मुझे तो फंडामेंटली अच्छा लगा, जो इसका बिजनेस है वो भी अच्छा लगा। और दोस्तों देखिए ये हमारा चैनल है, अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। हम आपको अच्छे अच्छे स्टॉक्स, देखिए हमने विकास प्रॉपर एंड ग्रेनाइट का भी बताया तो वो भी उसके फंडामेंटल अच्छे लगे, अभी फ़िलहाल उसके अच्छे लगे हैं, क्वार्टरली रिजल्ट्स भी उसके बहुत अच्छे आए थे और अच्छा रिजल्ट्स भी दिया है। तो इसी तरीके से हम बड़ी large cap, micro cap, mid cap हर तरीके के स्टॉक्स बताते रहते हैं। आने वाले समय में और भी बताते रहेंगे अपने इन्वेस्टर्स को। दोस्तों आप ज़रूर हमारा वीडियो देखते रहें और जिन्होंने सारे वीडियोज़ नहीं देखे हैं वो फिर से देख लें। और मैं बताना चाहूँगा कि जब से हमने अभी चैनल फ़िलहाल एक महीने भी नहीं हुए शुरू किया, देखिए अशोका लेलैंड में हमने बताया था, तो आज देखिए ये जो हमारे स्टॉक्स हैं काफ़ी अच्छी बढ़त दे रहे हैं जिन पे हमने, अ, बुलिश थे। और चाहे वो, अ, चमनलाल सेतिया हो, शायद इस वीडियो को अभी तक आपने बहुत कम व्यूवर्स हैं, इसको भी देखिए। आज जब मैंने ये इसके लिए बाई कॉल दी थी कि इसको ख़रीदें या ना ख़रीदें, तब ये सत्तर रुपये का था, आज स्टॉक ये अट्ठासी तक पहुंचा था, 86 पे शायद ट्रेड कर रहा है। तो देखिए अच्छे अच्छे स्टॉक्स हम बताते रहते हैं, छोटी प्राइस का स्टॉक था, तो ज़रूर हमारे सारे वीडियोस देखें। और thank you for watching this video. मिलते हैं जल्द।